कि मैं भारत को भारती अता की माननेता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूँ कि जो अपने को 21 वी शताप्थी का मानते हैं जो कहते हैं हूँ बहुत बॉर्णर हो गए हैं अब बहुत आउनिक हो गए हैं वो उठते ही चाह पीड़े आप चाहें तो प्रयों करके देखें नहीं तो मैं बता रहा हूं इसको मान देखें। ह्ट चाह बहुत ही ज़्यादा ही होती हैं ऐसे दो हैं टाओ को आठेळा स्षी रकाणूरी और चीकिळी दुनिया में अउस्त talvez त्लेओ शीन में चीकर तो डबल एसे देखोंगे और जादा असे देखोंगे अब पेट में पहले से हम्द बना होगा है और चाहे पीएके तो अमलता और बढ़ेगी तो आप तो सवासत्याना अपना पुदी करें क्योंकि मैंने आपको बताया हाystem में कहा गया है कि पेटी अभुता बढ़ती है तो रच्ट साधा करे consciousness कि उनको कोई नहीं होग से उन सब रोगों से आप जिंदगी भर परिशन होगा उनमें से यह गठिया का वोगा आपको बुट में उखेंगे, कमर उखेंगे, गंधा उखेंगे, कुछ बर्चस दुखेंगे, समझ लेजिए अमधिता बढ़ी होगा, हर्कटेक आएगा, गतरनाख रोग दुनिया में, जिनके नाम सुनने से डर लगता है, यह सब अमलता में से पैदा हुई होगे, एसीविटी में से पैदा हुए होगे, और एसीविटी एक तो भर्मान की नहीं हुई है, कोई कोई लिए, ऊपर से चाय पीके आपने और समाया देर दोना दोना उसको कर लिया, आपने तो खुद अपना फासी का इंपिजाम कर रखा है, समय में उठते ही चाय नहीं है, अब कई होगे यह शिकायत करते हैं कि राजी वही चाय नहीं पीए, तो टट्टी नहीं उतरती, वहने इतना बुरा हाल है, कि उठते ही चाय पीए है, तब जाकर ट ऑख्षूवो को, किसी को कट्टी उदारने के लिए चाय नहीं पीनी को, ना घु्ते को, ना मिल्ली को, ना चेडे को, ना 13 को, आपको क्यों चाय पी रि benefits. हुआ तो आप चाय उठते ही रहे हैं और जैदा आप नम्रिता बढ़े हैं तो असी बिमारिया है जोड की व्हें समी मैं से निकल थे इसकी ने उठते ही चाह रहे हैं बही भात शाय कभी ना पिए क्योंकि चाय पीने लायक नहीं है चाय में सबसे घराब चीज है वो चीनी उससे भी ज़्यादा खराब है चाय की पत्ती क्योंकि जो चाय की पत्ती चाय में डाली जा रही है वो असली चाय नहीं है वो टी बस्ट है चाय की गूल है और टीबस बहुत ऐसी नहीं है इसलिए उटते ही चाहिए पीने की आध़ता आप मेंसे किसी को है तो तुलन बदन देए